स्रीमेटेपी प्लाउठा कुर्दी मानियो पद्हेक्षी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आज जिस मनिस्ट्री के उपर चर्चा हो रही है ये एक बहुत ही महतुपूरन चर्चा है भारत के संधर्म में इसको देखते हुए क्योंकि आयूवेदा जिसे हम पहले इंडियन सिस्टम आफ मेडिसन्स हेमोपेथी युनाइनी और सिधा के नाम से जानते थे जो 1995 में मिनिस्ट्री अलग बनी लेकिन इसका इतिहास बहुत पुराना है और जैसे कहा गया है पांच साल पहले ये क्यों नीचे इसका स्थर गिरता गया इसके पीछे भी हमें सोचना है हम 200 साल के करीब अंग्रेजों के अधीन रहे और उनीकी वज़ा जहां हमारी और पदतियें जहां हमारी और संस्कृतियें खत्म हुई जहां हम लोग अंग्रेजी को अपना गए जहां हमने और वेश्बूशा को अपनाया और गाव में और हमारे जो टेक्नॉलिजी को अपनाया और अंग्रेजों की उससे जहां अच्छी सीज़ें आई है वहां एक ये भी हमें नुक्सान पहुचा है कि हमारी ये पदती जो ती जो इंडियन सिस्टेम आई वेदा ये पीछे ही हड़ता चला गया लेकिन मैं ये कहती हूँ मैं उन लोगों को धन्यवाद देती हूँ जिन्हों ने इस पदती को गाव में जिन्दा रखा जिन्हों ने उस गाव में जो उनके पास हुनर था जो उनके पास एक दौाई देने का ये खास बिमारी के लिए इलाज था उसको उन्होंने जिन्दा रखा अगर आज आयुवेदा जिन्दा है तो उन लोगों की वज़े से वो उसके बहुत हखदार है प्रिशंसा के उनको मैं धन्यवाद भी करती हूँ नत्मलस तक भी होती हूँ कि आज फिर हमारे अंदर ये आयुवेदा के प्रती आज हैमोपेथी के प्रती या यूनाईनी के प्रती जो भाव बर रहा है मैं नहीं दुराना चाहती एक बात कहना चाहती हूँ कि जो डॉक्टर्ज है बीमेस करके आते हैं वो भी पांच सार लगाते है वो भी दो सार फिजियोलोजी सीखते है और नॉट मी सीखते है उस सब प्रोसेस से जाते हैं जो एलोपेथिक डॉक्टर सीखता है लेकिन उनमें फुरक है हमारी जो साइकॉलजी है आप जन्ता का जो प्रिसेब्शन है वो आज भी उन डॉक्टर्ज के परती उतना सहान्य भूती नहीं रखता जितना ऐलोपेथिक डॉक्टर्ज के परता है उनकी तनुखाओं में उनकी सेलरीज में फर्क है सोच में फर्क है जब तक हम जन्ता में लोगों में उन डॉक्टर्स के प्रती भावना नहीं पैदा करेंगे कि ये डॉक्टर्स हैं कोई ऐसे नहीं है हमें पहले आशूश में इस बात को लेना पड़ेगा हमारे पास आयूवेदा कॉलिजिस है जिसमें पीजी भी हो रही है और तरहें के कोर्सिस भी हो रहे हैं स्पेशलाइजिशन भी हो रही है लेकिन उसको ठीक तरह से बताया नहीं चाता और जहां तक मेडिसन्स का स्वाल है इसमें हमें साइंटिफिक वे से लाना पड़ेगा ठीक है हमें पता है दालचिनी बहुत काम करती है मलठी काम करती है तुलसी काम करती है अश्वन वो जो है पोदा उसके फाइदे है और जुन्खाल के फाइदे पर इसको हमको साइंटिफिक लोगों को बताना पड़ेगा कि ये केवल जड़ी बूटी है नहीं है इन्हों में गुन है उन गुनों को हम साइंटिफिक लिबॉर्टिक के तौर पे ही बता सकते इसलिए हमारा एंफेसेज जो है इन बातों पे होना चाहिए जो बहुत फार्मेसिस है आपने उसके लिए लिबॉर्टिस के लिए एक बोर्ट भी बना दिया हुआ लेकिन जब मेडिसन्स आती हैं उसमें लिखा होना चाहिए कि इसमें ये इतने प्रेश्चित है जैसे ऐलोपेटिक दौईयों में होती है हम उन से कंपिटिशन कर रहे हैं हमने उनका मुकाबला करना है के वल्योग ही आयूवेदा नहीं है आज हम कहते हैं कई बार पढ़ने को आता है कि कैंसर का इलाज है आयूवेदा क्यों नहीं हम रिसर्च करवाते है क्यों नहीं अगर किसी ने कुछ कहा है उसको बुलाके उसको हम फैसलिटिस क्यों नहीं देते कि आप रिसर्च कीजिए इसके उपर जिससे कि हमारा माडाम हो सके इसी तरह और्ट मेडिसंस है आज भी गौव में दमे के लिए पीलिया के लिए ऐसे ऐसे लोग है उनको रिजिस्टर कीजिए उसको खतम मत होने दीजिए ये खांदानी लोगों के पास होता है एक बेटे से बाप बाप दादे से बेटा बेटे से आगे बेटा लेकिन वो उसको पूरी तरह बता नहीं सकते क्योंकि वो रिजिस्टर नहीं है उनको लिजिमेटी नहीं है इसलिए मैं ये कहना चाहूंगे कि उन डॉक्टर्स की हाला देखे उनकी साइकी देखिए वो अपने आपको क्यों नहीं है मेरे रही हुई बाचर मेरे पास ये विभाग था मैंने देखा उन डॉक्टरों के साइकॉलजी को कि वो अपने आपको ऐलोपेटिक डॉक्टरों से हीन समझते है उसको दूर करना है पहले तो आप बराबर के कम नहीं है आप स्पेशलाइजेशन करते हैं ऐसी है कोर्सिस हैं हो रहे हैं और यहां तक कि जहां पे ऐलोपेटिक डॉक्टरों जाना मुनासिब नहीं समझते हिमाचल में ऐसे जगा थी जहां पे अलोपेटिक डॉक्टर जाना नहीं चाहते हमने वहां आयू वेदा डॉक्टर भीजे कि लोगों को इलाज होना चाहिए पी-एसी में, डिस्क्वेंसरी में तो ये सारी बातें आपको सोचनी है तब ही हम इसका आगे उत्हान कर सकते हैं इसको बढ़ावा दे सकते हैं केवल बात करने से या बजट बढ़ाने से नहीं होगा हमें अवेरनेस लानी है अपनी इस्पधिती के लिए हमें लोगों को जागरूख करना है और तब ही वो जागरूख हो सकेंगे अगर हम इसको साइंटिफिक ढंग से आज हर बच्चा जो है गुगल देखता है उसको कोई मेडिसन बता देते हैं वो सबसे पहले गुगल में देखता है कि इसमें कौन कौन से सॉल्ट पड़े हुए है कौन कौन सी चीजे है तो इसलिए हमें भी आयू वेदा में अभी कहा कि हमोपेथिक मनोची ने अरे भी हमोपेथिक इंटरनेशनल हो चुकी है जर्मन से शुरू होके पूरी दुनिया में चली गई है आयू वादे को हमने सीमत रखा है केवल हिंदुस्तान तक भारत तक इसको हमें आगे लाना है ये सबसे अच्छी और जिसके इफेक्ट्स नहीं है ये भी बताना है तो इसलिए मैं यही कहूंगी कि हमें रिसर्च के उपर जोर देना है हमें ऐसे लिबाट्रीज बनाने है सबसे पहले है लोगों के दिनों में ये दिमागों में है कि ये दूईयों का दही कोई स्टेंराइजेशन यहीए इनके तो कोई मापधन्दी नहीए पतानी इन में क्या पड़ा हुआ है इस चीज़ को खतम करने के लिए हमें उनका स्टेंराइजेशन करना है उनके मापधन्द बनाने है जिससे कि लोग उसमें विश्वास कर सकते सबसे बड़ी बात है विश्वास पैदा करने की वो हम कर सकते हैं चाहे पब्लिक लेलेशन से कीजिए चाहे कैम्प लगाईए चाहे जो डॉक्टर्स हैं उनको इतना ज्यादा मांद दीजिए जिससे कि वो अपने आपको इसकाबिल समझे बहुत अच्छा है चला आ रहा था लेकिन ठीक है हलात के मताबिक ये पीछे हड़ता गया और आगे लाना है तो हमें इन बातों के लिए सोचना पड़ेगा जड़ी बूट ये बहुत है और उनको इस्तबाल भी कर रहे है पुदीना घर में इस्तबाल करते है तुलसी घर में इस्तबाल करते है लेकिन उसका हम लोग धंग से जो है प्रचार नहीं कर पाते है प्रचार का हमारे यहां यही है हमने वेद भी सीखे वेदिक वो भी सीखे तो मेक्स मुलर के दौरा सीखे इसी तरह इसका भी आयूवेदा का भी हो रहा है जैसे भी कहा टर्मिक काफी क्यों नहीं हम कर सकते हमें इस सिर्फ केवल इलाज करने के लिए नहीं सोचना चाहिए हमें इन बाई प्रोडेक्स के लिए भी जाना है उनके बारे में भी बात करनी है तो इसलिए मेरा आप लोगों से मौंतरी जी से ये कहना है कि सबसे पहले तो आयूवेदा के जो डॉक्टर्स है या मेडिकल जो आयूवेदा के कॉलिजिस है आयूवेदा के जाम लगवर में बहुत अच्छी उनिवस्टी है इसी तरह और जगा भी है उनको रिकोगनिशन दीजिए उनका मान आदर कीजिए उन डॉक्टर्स को बताईए कि आपकी पे और एलोपेथिक की उसमें कोई फरक नहीं है परमोशन के लिए कीजिए उनको महसूस ना हो कि हमने बी-एमिस की है या हमने specialization की है तो हम कुछ है हमारे हमारी पदती में भी तो surgery है हर तरह के इलाज है क्यों नहीं हम उनको आगे लाते हैं क्यों नहीं हम उनके उपर research करते हैं इसलिए मेरा आप से ये कहना है जहां ये बज़ट से ही देख लीज़े कि अलोपेथिक और उसमें कितना फर्रक है कहां आप इसकी disparity को खत्म करेंगे कहां बराबर का हिस्सा लाके देंगे जो dispensaries हैं उनकी हालत देख लीजिए डॉक्टर्स का बैठने के लिए जगा नहीं है आज आप इनने कहा कि क्यों स्टेटोसकोप हम वो यूज़ करते हैं डाइगनोज के लिए उनको चाहिए laboratory चाहिए आज जो है हर बात के लिए हमें एक दुसरे का साथ चाहिए केवल आइसोलेशन में नहीं रह सकते आज से उनके पास पूरा knowledge है पढ़ते हैं वो कोई गल्ट इस्तमाल नहीं करते हैं पहले तो हमें लोगों की psychology भी बदलनी है आप भी है में भी है सिर्दर्द होगा फटरवट जोई ले लेंगे एक मिनिट में अराम आए हम जो एक दम चाहते हैं ना अराम इलाज उसका भी हमें कुछ ना कुछ समाधान करना है वो तब ही हो सकता है जब हम ऐसे केम्प लगाएं या ऐसे लोगों को समझाएं उसके बैड इफेक्स बताएं एलोपेथिके तब ही हम लोग इस अफ़ज़दी को आगे बढ़ा सकते हैं केवल कहने से बात नहीं बनेगी मंद्री जी मुझे मालून है आज कौव में जो बैठा हुआ है बीमस उसको नौकरी नहीं मिल रही है वो दुकान खोलके बैठा हुआ है उसके पास मरीज केवल जैराम जी आयुवेदा की दौई लेने नहीं जाता है वो चाहता है कि मुझे इमिजेट रिलीफ मिले अगर आपने उसको दूसरी दौई दे दी है तो वो कहेगा यह डॉक्टरी काम का नहीं मैं तो रामी नहीं आया तो इसलिए इस चीज को एकठा करने के लिए हमें कुछ ना कुछ सोचना है उसके लिए हमें बताना है जो हमारी मैडिसन्स बन रही हैं जो मैनिफिक्टर्स हो रही हैं ऐसी आपको फर्मिसिटिकल कंपनी लानी चाहिए जो इनके उपर मैडिसन्स बना सकें रिसर्च करें नहीं नहीं इन्हीं को ठीक ढ़न्ट से जो एड़ा पेश पेश किया जाए जो ज्यादा नहीं कहते हैं क्योंकि बहुत कुछ कहा गया है लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगी कि जो हमारे डॉक्टर्स हैं बीए मिस जो आयूवेदा के डॉक्टर्स हैं उनके बारे में अवश्य सोचिए उनकी एक बारे में उनकी फूचर के बारे में सोचिए उनकी सेलरीज के बारे में सोचिए उनके स्टेटस के बारे में सोचिए सबसे बड़ी है स्टेटस की उनको वो स्टेटस मिलना चाहिए जो एक ऐलोपेथिक के डॉक्टर को मिलता है वो खुद काम करेंगे उन्में ही भावना नहीं होनी चाहिए तो मैं ज्यादा ना बोलते हुए केवल इतने ही कहूंगे कि जहां बजट कम है उसको बढ़ाईए और रिसर्च के उपर स्टेंडराइजेशन के उपर लेबोर्टरीस के उपर आप ज्यादा खर्च करें जिससे कि लगे कि अलोपेटिक के आजू वेदा जो है जड़ी बूटिये नहीं है घास फूस नहीं है इसमें सबस्टेंस है इसमें इलाज है और सबसे बड़ी बात जो गौव में आज भी बैटे हुए हैं जिनकी खांदानी बैमारियों के इलाज चल रहे हैं उनको भी ढूंडिये उनको भी रिजिस्टर कीजिये उनसे भी वो मेडिसन का जो है वो सीखने को मिलेगा उनसे समझिये कि क्या देते है किस से इस बैमारी का इलाज होता है कोई पिपल के पते से ही पिले का इलाज कर लेता है कोई दूमे के लिए कोई और इनको भी हमें देखना है ये सालों सालों सदियों से चले आ रहे है तो मैं आपसे इतना ही कहूंगी कि आज टाइम आ गया है समय आ गया है अगर हम चाहते हैं कि हम अपनी इस पदेती को आगे बढ़ाए इसको जिस तरह से कहा कि पूरे भारत में और नाम इसको इसका दुनिया में हो लोग इसका समझे कि आयुवेदा क्या है नियाचरल निपहती क्या है तो उसके लिए हमें बड़े उससे काम करना पड़ेगा scientific काम करना पड़ेगा पूरी तरह से लोगों को explain करना पड़ेगा कि अगर हम ये medicine दे रहे हैं क्यों दे रहे हैं इसमें क्या है ये हमें doctors को भी समझाना है और इस तरह की pharmacy pharmaceutical company को भी बताना है कि इस तरह से research करे हमारे पास कई उनका इलाज आता है कई बिमारियों का इलाज बोला जाता है लेकिन हम उस पे research नहीं कर सकते उस पे हम लोग पैसा नहीं खर्च करती है हमारी government जिससे कि हम उसका आगे ले जा सके और लोगों को फाइदा हो सके बहुत बहुत धन्यवादा